बहुत स्वागत है इस चैनल पे। आज मैं लेकर आया हूँ MMHAPU Maulana Mazharul Haq Arabic and Parsi University, जो कि अभी एग्ज़ाम चल रहा है बीएड पार्ट टू का, जिसमें फ़र्स्ट पेपर का क्वेश्चन का मैं एनालिसिस दिखा रहा हूँ अभी। जैसा कि फ़र्स्ट जो है वो है पेपर का नाम है Knowledge and Curriculum. तो Knowledge and Curriculum में जो जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आए हुए हैं उनका हम रिव्यू दिखा रहा हूँ कि कैसे क्वेश्चन पूछे गए और उसके आ, कितने मार्क्स के थे। तो सबसे पहले क्या-क्या इंट्रोडक्शन दिया रहता है तो आपको दिखाते चले। यहाँ पे लिखा हुआ है कि फुल मार्क्स आपका ये थ्योरी का पेपर एटी मार्क्स का होगा, तीन घंटे का होगा <coughs> और candidates are required to give their answer in own words, यानी कि कैंडिडेट्स को ये इंट्रोड्यूस दिया है कि आप अपने शब्दों में आंसर दीजिए। The questions are equal to value of five question selecting one question each units, यानी कि सभी यूनिट्स टोटल फाइव यूनिट्स हैं और एक यूनिट से आप एक क्वेश्चन को जवाब देकर कुल पाँच प्रश्नों का उत्तर देना है। चलिए कैसे कैसे क्वेश्चन आए थे जरा उसके बारे में विचार कर लें। यूनिट फर्स्ट का पहला क्वेश्चन था define knowledge, how is knowledge constructed, यानी ज्ञान को परिभाषित करें, हमारे भीतर ज्ञान का निर्माण कैसे होता है। उसके बाद हम सेकंड क्वेश्चन दिखाते चले। सेकंड क्वेश्चन कुछ इस तरीके से है, यूनिट टू का ही है second question, discuss in details various facts of knowledge, how is knowledge into our action, यानी कि ज्ञान के विभिन्न पहलू के विस्तार को चर्चा करना है और यह, यह हमारे कार्य में कैसे इंट्रोड्यूस किया जाता है, कैसे प्रस्तुत किया जाता है। फिर है यूनिट टू का क्वेश्चंस। यूनिट टू में भी दो क्वेश्चंस थे जिसमें से किसी को एक का जवाब देना था, माने एक यूनिट का एक, एक यूनिट का से एक क्वेश्चन का जवाब देना था। इसमें क्वेश्चन है पहला, why is necessary of categorize, categorization on knowledge, on which basis can you categorization school of, यानी कि ज्ञान के वर्गीकरण की आवश्यकता क्यों है, आप किस आधार पर स्कूली शिक्षा को वर्गीकृत करेंगे। और यूनिट टू का ही क्वेश्चन था describe forms of knowledge which are included on school education with reference curriculum and text book, यानी पाठ्य चर्चा और पाठ्य पुस्तक के संदर्भ में स्कूली शिक्षा के शामिल उनके रूप में वर्णन करना था। और यूनिट थ्री का क्वेश्चन है, ये थ्री यूनिट्स है, इस थ्री यूनिट्स के लिए पांचवा क्वेश्चन है, यानी कि डिफाइन करिकुलम, पाठ्यचर्चा को परिभाषित करना, what do you need curriculum, हमें पाठ्यचर्चा की क्यों आवश्यकता है और ये कितने डिफरेंट फॉर्म होते हैं सिलेबस, यानी कि पाठ्यक्रम कैसे भिन्न है, डिफरेंट हमें बताना था। तो ये था हम लोगों को यूनिट फोर, थ्री सॉरी। और उसके बाद यूनिट फोर एंड फाइव से क्वेश्चन है, तो यूनिट थ्री से ही क्वेश्चन है, आप देख पा रहे होंगे।
क्वेश्चन नंबर सिक्स और सेवन और एट यूनिट फोर के क्वेश्चन हैं। वैसे ही यूनिट फाइव के नाइन और टेन क्वेश्चन है, मतलब हर यूनिट्स के दो क्वेश्चन थे और हर यूनिट से आपको किसी एक का जवाब देना था। तो चलिए अब हम क्वेश्चन नंबर फोर दिखाते हैं, सिक्स दिखाते हैं। क्या कह रहा कर रखा था question, what do you understand by text book, आप पाठ्य पुस्तक से क्या समझते हैं और इसके critical analysis and the merit and demerits, यानी कि इसके आधुनिक समय में इसके गुण और दोष, मेरिट एंड डिमेरिट्स का आलोचनात्मक विश्लेषण यानी एनालिसिस करना था। और वैसे यूनिट फोर में है, यूनिट फोर में सेवन क्वेश्चन है। What do you mean by curriculum determinants, यानी पाठ्य चर्चा निर्धारक को आप डिफाइन करना था, इलुस्ट्रेट डिफरेंट डिटर्मिनेंट्स और अलग अलग निर्धार निर्धारक और इसके इम्पोर्टेंस महत्व को महत्व को बताना था। फिर क्वेश्चन नंबर एट है, different aspect of curriculum develop at the, यानी कि आपको अलग अलग पाठ्य चर्चा विकास के विभिन्न पहलुओं की व्याख्या करना था। वैसे यूनिट फाइव के क्वेश्चन दो क्वेश्चन थे, नाइन एंड टेन, तो नाइन यहाँ क्वेश्चन है, उसका हिंदी अगले पेज में है। What do you mean by curriculum approach, approach बताना था कि क्या इसके अप्रोच हैं, और discuss subject centred and child centre, यानी कि सब्जेक्ट विषय वस्तु केंद्र और बालक बाल्य शिक्षा केंद्र को डिटेल्स में बताना था इसको। फिर आगे यूनिट लिखा हुआ है यूनिट फाइव का ही नेक्स्ट क्वेश्चन, जो कोई हिंदी में भी अभी दिखाई दे रहा होगा। इसमें लिखा हुआ है हिंदी में कि पाठ्य चर्चा दृष्टिकोण से आप क्या समझते हैं और विषय केंद्रित और बाल केंद्रित दृष्टिकोण से आपको अलग-अलग से डिस्कस करना था डिटेल्स में, विस्तार में। फिर यूनिट फाइव का ही लास्ट क्वेश्चन है, लास्ट क्वेश्चन है throw light upon syllabus different subject, यानी कि अलग-अलग पाठ्यक्रम के विषय हैं जैसे कि online learning, ICT, interactive videos और अन्य तकनीक, अदर इंटरेक्टिव वीडियोस को आपको पे बताना था, डिस्कस छोटे-छोटे टिप्पणी करने थे, डिटेल्स में बताना था। तो ये था आपका बीएड पार्ट टू के general and sorry knowledge and curriculum subject से रिलेटेड क्वेश्चंस। आई होप कि आपको ये हेल्पफुल वीडियो रहेगा। आज के लिए इतना ही, थैंक यू।